इस फ़िल्म के भयंकर खून खराबे, एक्सट्रीम वायलेंस, अब्यूज, ढेर सारी मिस्ट्री, बहुत सारे गोर, बॉडी हॉरर, ढेर सारे इमोशंस और मेटाफिजिकल आउटलुक ने मुझे अंत में स्पीचलेस और बहुत ही सेटिस्फाइड छोड़ दिया। being cinephile में आपका स्वागत है। ये वो जगह है जहाँ हम बात करते हैं हॉरर के बारे में। आज मैं आप लोगों को कहानी सुनाने वाला हूँ 2008 में रिलीज़ हुई एक French extremist psychological body horror film Martyrs की, जिसे डायरेक्ट किया है Pascal Laugier ने। मूवी की शुरुआत में हम देखते हैं कि 1971 में एक लड़की जो कि बहुत बुरी हालत में थी, शैम्फर्स नाम की एक इंडस्ट्रियल साइट की किसी खंडर दिख रही इमारत से भाग रही होती है। उस लड़की का नाम लूसी जुरां था। एक अनाथालय जो उसे आश्रय देता है, उसके डॉक्टर्स और कुछ पुलिस वाले एना नाम की एक लड़की को एक फ़िल्म दिखाते हैं, जिसमें लूसी को जहाँ कैद करके रखा गया था, वो खंडर इमारत और उसके साथ क्या क्या हुआ, ये बताया और दिखाया जाता है। फ़िल्म में दिखाया जाता है कि लूसी को एक अंधेरे कमरे में बंद करके रखा गया था, जहाँ उसका बलात्कार तो नहीं हुआ, पर उसे भूखा प्यासा रखा गया और बहुत पीटा गया। लूसी वहाँ एक साल से भी ज़्यादा समय तक थी और उसकी कलाइयों पे लगे इन्फेक्शन से ये ज़ाहिर होता है कि उसे चैन से बाँध के भी रखा गया होगा। उस फ़िल्म में ये भी दिखाया गया कि लूसी को अनाथालय आने के बाद बाकी बच्चों से घुलने मिलने में कई साल लगे और उसने सिर्फ़ एना से दोस्ती की। फ़िल्म खत्म होने के बाद पुलिस वाले एना से पूछते हैं कि लूसी उसे क्या क्या बताती है। वो कहते हैं कि उसके बताई जानकारी से जिन लोगों ने उसके साथ ये सब किया है, उन्हें पकड़ने में मदद मिलेगी। एना कहती है कि लूसी भी चाहती है कि वो लोग पकड़े जाएँ, पर उसे कुछ याद नहीं। वो बताती है कि वहाँ बहुत अंधेरा रहता था, इसलिए वो कुछ देख नहीं पाई थी। पूछताछ के बाद जब एना वापस अपने कमरे में जाती है तो लूसी को बाथरूम में ढेर सारे काटे जाने के निशानों के साथ पाती है। लूसी एना से गले लग के रोने लगती है और उससे इन चोटों के बारे में किसी को ना बताने को कहती है और कहती है कि उसने ये नहीं किया। रात को सोने से पहले लूसी अपने कमरे के दरवाजे के आगे कुर्सी अड़ा देती है। सोते समय बच्चों के रोने की आवाजें उसे सताती हैं कि तभी वो दरवाज़ा एक धड़ाम से खुलता है। लूसी एना को आवाज़ लगाती है पर वो नहीं जागती। लूसी दरवाजे के पास जाती है कि तभी उसे किसी के तेज़ी से भागने की आवाज़ आती है। लूसी तुरंत अपने बिस्तर पर चढ़ के चद्दर तान के उसके अंदर मुँह दुबका लेती है। आवाज़ें आना फिर भी बंद नहीं होती। लूसी चद्दर से मुँह निकाल के देखती है तो उसे एक औरत की परछाई उसके बिस्तर पर बैठी दिखती है, जो कि उस पर झपट्टा मारती है। पंद्रह साल बाद। एक आम सी संडे की सुबह की बात है। बेलफॉन्ट फैमिली जिसमें होती हैं गैब्रियल, उसका पति और उसके दो बच्चे, बड़ा लड़का एंटवान और छोटी लड़की मरी। सुबह नाश्ता करते हुए एंटवान कह रहा होता है कि उसे लॉ स्कूल छोड़ना है और उसके माँ बाप उस पर भड़क रहे थे और उनका कहना यह था कि क्योंकि उसके लॉ स्कूल की फ़ीस बहुत ज़्यादा है और इतना पैसा खर्च होने के बाद उसे छोड़ना पैसे की बर्बादी होगी। गैब्रियल और उसके पति के गुस्से की आग में मरी घी के साथ साथ कैरोसिन भी डाले जा रही थी और एक स्विमिंग कॉम्पिटिशन जीतने पर जो अखबार में उसकी फ़ोटो छपी थी, उसकी डींगे हाँक रही थी। उस घर की घंटी बजने पर गैब्रियल का पति जब दरवाज़ा खोलता है तो वहाँ बड़ी हो चुकी लूसी गैब्रियल के पति को एक शॉटगन से उड़ा देती है, जिससे वो पीछे जाके गिरता है। बंदूक की आवाज़ सुन के गैब्रियल दरवाजे की ओर जाती है और लूसी उसे भी गोली मार देती है। ये देख के मरी चिल्लाते हुए घर के और अंदर भाग जाती है और लूसी बंदूक को रीलोड करके उसे एंटुआन की तरफ़ तान देती है और उससे उसकी उम्र पूछने के बाद पूछती है कि क्या उसे पता था कि उसके माँ बाप ने क्या किया है। एंटुआन कुछ नहीं कहता और लूसी उसे भी गोली मार देती है। मरी की आवाज़ लूसी को एक बिस्तर के नीचे से आती है तो वो बिस्तर के ऊपर से ही उस पर गोली चलाती है, पर वो गोली मरी को नहीं लगती और वो बिस्तर के नीचे से निकल के भाग जाती है। पर लूसी तुरंत गन रीलोड करके उसमें भी एक गोली दाग देती है। चारों बेलफॉन्ट्स के मरने के बाद लूसी गैब्रियल की लाश को पकड़ के अपना सर पीटते हुए उससे पूछती रहती है कि उसने उसके साथ ऐसा क्यों किया। कुछ देर बाद लूसी एक पब्लिक टेलीफोन पर कॉल लगाती है, जहां एना उसकी कॉल का इंतजार कर रही थी। कॉल सुन के एना अपना अच्छा खासा सैंडविच सड़क पे फेंक के कॉल उठाने भाग जाती है। लूसी उसे बताती है कि उसने उन्हें मार दिया और एना कहती है कि उसे बस उन पर नजर रखनी थी और पंद्रह साल बीत चुके हैं, वो ढंग से जानती भी नहीं थी कि ये वही लोग हैं भी या नहीं। एना लूसी से वहां का एड्रेस लेके लूसी को वहां से कहीं न जाने को कहती है। एना का इंतजार करते हुए लूसी को कोई आवाज आती है और वो अपनी शॉटगन रिलोड करके उसे देखने चली जाती है। डर के मारे लूसी अपनी आखिरी गोली बर्बाद कर देती है। उसके बाद उसे वहां एक नंगी औरत दिखती है। उसे देख के लूसी एक उस तरह अपनी जेब से निकालती है और अपने हाथ पर गैब्रियल का खून लगा के उसे हवा में दिखाते हुए बोलती है कि मैंने उन्हें मार दिया। वो नंगी औरत लूसी को उठा के इधर उधर पटकती है और उसी का उस तरह लेके उसी की कमर में कई सारे लंबे लंबे वार करती है। लूसी खुद को उससे छुड़ा के ऊपर वाले फ्लोर की एक अलमारी में छुप जाती है। बहुत देर तक बाहर से कोई आवाज ना आने पर लूसी दरवाजा खोलती है, पर वो नंगी औरत उसका हाथ बाहर खींच के उसे काटने लगती है। लूसी जैसे तैसे अलमारी से बाहर निकल के घर से बाहर की ओर भागती है, जहां वो एना से टकरा जाती है। लूसी एना को बताती है कि वो औरत अंदर है और उसने पहले के मुकाबले इस बार बहुत ज्यादा चोट पहुंचाई है उसे। एना लूसी को बाहर छोड़ के अंदर के हालात देखने जाती है। एक बच्ची समेत चार लोगों को अंदर मरा पाके एना को समझ नहीं आता कि वो क्या करे। सबसे पहले वो लूसी के घावों को सी कर उन पर मलम पट्टी करती है, जिसके बाद वो लूसी को बताती है कि उन्हें ये जगह साफ करनी पड़ेगी। लूसी के पब्लिक टेलीफोन पे इस घर से कॉल करने की वजह से पुलिस वाले उन दोनों तक पहुंच सकते हैं। उन लाशों को घसीट घसीट कर वो दोनों एक बाथरूम में जमा कर लेते हैं, जहां एना रोने लगती है और लूसी उसे बताती है कि मैं बिल्कुल अच्छे से जानती हूँ कि ये वही है, इसके हाथों में वही गंध है जो उन हाथों में थी जो मुझे पीटते थे। इनके चेहरे बदल जरूर गए हैं, पर मैंने फिर भी इन्हें पहचान लिया। मरी के उस स्विमिंग कंपटीशन जीतने पर उसके अपने परिवार के साथ जो फोटो अखबार में छपी थी, उसी को देख के लूसी ने उन्हें पहचान लिया और ढूंढते ढूंढते यहाँ आ गई।
रात को लूसी की बुरे सपनों की वजह से आँख खुलती है और वो खिड़की से बाहर झाँक के देखती है कि एना गैब्रियल के द्वारा पाइपलाइन की मरम्मत करने के लिए खोदे गए एक गड्ढे में उन चारों की लाशों को डाल रही है। दो लाशों को ठिकाने लगाने के बाद एना जब बाथरूम में पानी पी रही होती है तो देखती है कि गैब्रियल अभी भी ज़िंदा है और ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रही है। गैब्रियल की चीख सुन के लूसी भी नीचे आ जाती है और एना को आवाज़ें मारने लगती है। एना गैब्रियल को कोई भी आवाज़ करने को मना करती है और लूसी बाथरूम में ना आ जाए इसलिए वो वहाँ से मरी की लाश को लेके बाहर आ जाती है और लूसी को वहाँ से चलने के लिए तैयार होने को भी कह देती है। मरी की लाश गड्ढे में डालने जाते हुए एना को लूसी की चीखों की आवाज़ आती है, जिसे देखने जब वो ऊपर जाती है तो देखती है कि लूसी ऊपर वाले बाथरूम के अंदर से चिल्ला रही है और दरवाज़ा भी अंदर से बंद है। अंदर बाथरूम में वही नंगी औरत लूसी का उस्तरा लिए ज़मीन पर रेंग रही थी। उस औरत के पूरे शरीर पर चोटों के निशान थे और होठ ऐसे फटे हुए थे जैसे कभी सीले गए हों। लूसी उससे बचते हुए बाथरूम का दरवाज़ा खोलने की कोशिश करती है, पर वो औरत उस पर कई वार करती है। लूसी उस औरत को लात मार के दूर फेंक देती है और वो और एना एक कमरे में जाके दरवाज़ा अंदर से बंद कर लेते हैं। लूसी उसे अंदर से चिल्ला के कहती है कि वो उसका पीछा छोड़ दे, क्योंकि उसने उन्हें मार दिया है, बच्चों तक को मार दिया है। सालों पहले जब लूसी उस खंडर में कैद थी तो उसे वहाँ रखने वाली औरत का पैर एक हुक में अटका, वो गिरी और उसका पैर टूट गया। इस मौके का फ़ायदा उठा के लूसी वहाँ से भागने लगी। तभी बगल वाले कमरे में उसे एक और औरत उसी की तरह कैद दिखी, जिसके होंठ सिले हुए थे और लूसी को आज़ाद देख के वो उससे मदद के लिए चीखे जा रही थी, पर लूसी उसे वहीं छोड़कर भाग गई। यहाँ वर्तमान में लूसी पाती है कि एना उसके पास नहीं है और उसका दरवाज़ा बाहर से बंद है। यहाँ नीचे एना ज़िंदा गैब्रियल को बाथरूम से सहारा देते हुए कहती है कि मैं तुम्हें सिर्फ़ जंगल तक छोड़ सकती हूँ, उसके बाद तुम अपने रास्ते। और लूसी कमरे का दरवाज़ा तोड़ के एक हथौड़ा लेके गैब्रियल के सर में मारे चले जाती है। गैब्रियल के सर को हथौड़े से खरबूजे की तरह खोलने के बाद लूसी एना से पूछती है कि उसने उसकी मदद क्यों की। एना कहती है कि उसने कुछ नहीं किया था। लूसी कहती है कि उसने मुझे कैद रखा था, पर तुमने भी कभी मेरी बातों का विश्वास नहीं किया, बिल्कुल उन डॉक्टरों की तरह। लूसी एना से कहती है कि अब सब खत्म हो चुका है। तभी वो नंगी औरत भी ऊपर सीढ़ियों से नीचे लूसी को देखने लगती है और लूसी उसे कहती है कि घबराओ मत, वो सब मर चुके हैं, अब वो तुम्हें कोई चोट नहीं पहुंचाएँगे। जिसके बाद लूसी एक कार्डबोर्ड कटर लेके एक तरफ़ भाग जाती है और वो नंगी औरत आके उसे गले लगाती है कि तभी वो नंगी औरत लूसी के दोनों हाथों की नसों को एक सेफ्टी रेजर ब्लेड से काटने लगती है। एना लूसी की चीखें सुन के आती है और देखती है कि लूसी के साथ और कोई नहीं है और वो खुद ही उस कार्डबोर्ड कटर से अपनी नसें काट रही है। जिसके बाद लूसी के हिसाब से तो वो नंगी औरत उसका सर पकड़ के दीवार में मार रही थी, पर एना देखती है कि लूसी खुद अपना सर पकड़ के दीवार में मारे जा रही थी। लूसी नंगी औरत से खुद को छुड़ा के बाहर भागती है और बाहर जाके उस कटर से खुद का गला काट के मर जाती है। एना लूसी की बारिश में भीगी लाश को उठाकर बेलफॉन्ट्स के मकान के अंदर लाती है। उसके गले के घाव को साफ़ करती है और उसके बगल में रोते रोते सो जाती है।
अगली सुबह एना अपनी माँ से बात कर रही होती है, जिससे उसने सालों से कोई नाता नहीं रखा हुआ था। उसकी माँ उससे उसकी ज़िंदगी के बारे में पूछ रही होती है कि तभी अपने पीछे से एना को कोई आवाज़ आती है और वो मुड़ के देखती है कि लूसी ने जिस हथौड़े से गैब्रियल के सर का कचुम्बड़ बनाया था, वो हथौड़ा एक कैबिनेट पर रखा रखा पीछे दीवार में गिर गया। एना ने उस कैबिनेट के दरवाजे को खोल के देखा तो उसे उसमें नीचे जाने की सीढ़ियाँ दिखी। उन सीढ़ियों से उतर के वो एक बेसमेंट में पहुँच गई, जिसके गलियारे में उसे कुछ लोगों की तस्वीरें दिखी। उस तहखाने में और अंदर जाके उसे थोड़ा और नीचे जाने का एक रास्ता दिखता है। एना उस रास्ते को खोलती है और धीरे धीरे सीढ़ी से नीचे उतरती है, जहाँ उसे एक चेन से बंधी हुई एक लड़की दिखती है। उस लड़की की आँखों को मेटल के एक हेलमेट से बंद कर रखा था और उसे क्रॉच एरिया में एक मेटल का अंडरवेयर भी पहना रखा था। उसके शरीर में जरा सी भी चर्बी नहीं थी और ढेर सारे कट्स और घाव थे। एना की आवाज़ सुन के उसने कुछ नहीं बोला, पर उसके पास ज़रूर आई। एना उस लड़की को ऊपर लेकर आई, उसे बाथ टब में बैठाया, जिसके बाद उसके सर से वो हेलमेट सा निकालने लगी, जिसे कीलों से उसके स्कल में ठोक रखा था। लड़की का हेलमेट निकालने के बाद एना लूसी की लाश के बगल में फिर से सो गई। थोड़ी देर बाद उसकी आँख उस लड़की के चिल्लाने की वजह से खुली। एना ने जाके देखा तो वो लड़की एक शेफ्स नाइफ से अपनी कलाई काटने में लगी थी। एना ने उसके हाथ से चाकू लेने की कोशिश की, पर वो लड़की उसे धक्का देके एक दीवार पे अपना सर घिसने लगी। एना भागी भागी उसके पीछे आई और देखा तो वो दीवार में सर घिसे ही जा रही थी कि तभी किसी ने उस लड़की के सर में गोली मार दी। कई सारे काले कपड़े पहने लोग वहाँ आए और उस मकान की तलाशी लेने लगे। उन लोगों ने एना से हर चीज के बारे में पूछा और उसे बताया कि वो लोग बेलफॉन्ट्स को घंटों से कॉल लगाने की कोशिश कर रहे हैं और एना के अपनी माँ से बात करते हुए रिसीवर को फोन से उतार के रखने की वजह से फोन बिजी आ रहा था, जिस वजह से वो लोग यहाँ आ गए। एना से पूछताछ करने के बाद वो लोग उसे उसी तहखाने के गलियारे में ले जाके हथकड़ी से बाँध देते हैं, जिसके बाद ऊपर पड़ी लाशों को ठिकाने लगा देते हैं। थोड़ी देर बाद वो काले कपड़े वाले तहखाने के गलियारे में आते हैं और टेबल कुर्सी बिछा के एना को एक कुर्सी पर बैठा देते हैं, जिसके बाद एक बूढ़ी सी औरत आती है और एना को बताती है कि पंद्रह साल पहले जब लूसी भागी थी तब वो लोग बहुत अनऑर्गेनाइज्ड हुआ करते थे। गैब्रियल ने पंद्रह साल पहले जो लापरवाही की उसकी सजा उसे मिल ही गई। जिसके बाद वो बताती है कि लूसी एक विक्टिम थी। एक विक्टिम बनाना आसान होता है, किसी को भी एक अंधेरी जगह पर बंद कर दो, उसे सफरिंग दो, वो भी धीरे धीरे सिस्टमैटिकली। इससे इंसान अलग अलग स्टेजेस से गुजरता है। पहले ट्रॉमा आता है, जिसके बाद उन्हें चीजें दिखने लगती हैं जो वहाँ होती ही नहीं। वो औरत एना से पूछती है कि लूसी को क्या दिखता था। एना बताती है कि उसे एक मरी हुई औरत दिखती थी। बुढ़िया बताती है कि जो लड़की उसे यहाँ मिली थी उसका नाम सैरा था और उसे कीड़े मकोड़े और कॉकरोचेस हर वक्त अपने ऊपर चलते हुए दिखते थे। उसका बस चलता तो वो अपने सारे हाथ पैर काट देती। आजकल लोग सफर करना ही नहीं चाहते। टिम बनना तो आसान है, लेकिन मार्टर वो अलग चीज है। एक मार्टर वो होता है जो सफरिंग को सरवाइव कर लेता है, दुनिया की सारी बुरी चीजें उस पर हावी हो जाती हैं और वो मोक्ष की प्राप्ति कर लेता है। वो बुढ़िया एना को कई सारी तस्वीरें दिखाती है जैसी उस गलियारे में लगी थी, उन लोगों की जो भगवान में विश्वास नहीं करते थे, जिन्होंने बहुत सफरिंग सही थी और जिन्होंने जीते जी मोक्ष प्राप्त कर लिया था, या कह सकते हैं जो martyrs बन गए थे। उसने ये भी बताया कि उन लोगों ने सब ट्राई किया, छोटे बच्चे भी, और उन्हें पता चला कि जवान लड़कियाँ martyrs बनने में सबसे सक्षम होती हैं। ये सब कहने के बाद वो औरत वहाँ से चली जाती है और वहाँ खड़े दो काले कपड़े वाले लोग एना को बेहोश कर देते हैं। थोड़े समय बाद जब एना उठती है तो अपने आप को उसी तहखाने में पाती है जिसमें उसे सैरा मिली थी और छेद वाली कुर्सी पर बैठी थी। एना बहुत चीखें मारती है और चैन खींच के तोड़ने की कोशिश भी करती है, पर कुछ नहीं होता। थोड़ी देर बाद एक औरत आके एना को एक हरी उल्टी के रंग का एक पेस्ट खिलाती है। एना से वो खाया नहीं जाता और वो उसे उगल देती है, जिस पर वो औरत उसमें रैपट बजा देती है और खिला के चली जाती है। थोड़ी देर बाद एक आदमी एना के पास आता है और उसकी हथकड़ियां खोल देता है, उसे कुर्सी से उठाता है और दीवार के सहारे खड़ा करके उसे पीटना शुरू कर देता है। एना भागने की कोशिश भी करती है पर वो आदमी उसे और पीटता है। मार खा के एना दो तीन बार बेहोश भी होती है पर वो आदमी फिर भी उसमें चांटे बजाता रहता है। अगले दिन वो औरत आके एना के सारे बाल कुतर देती है। हर रोज वो औरत आती है और एना को हरी उल्टी के रंग का पेस्ट खिलाती है और पानी पिलाती है। एना जितनी बार उसे उगलती है उतनी बार पिटती है और वो आदमी भी रोज उसे पीटने आता है। वो उसमें चांटे, लात, घूसे सब बजाता है हर रोज। एक दिन वो औरत आके एना को गीली स्पॉन्ज से साफ भी करती है। वो आदमी आता है और एना को पीटता है और उसके मुंह पर लाते भी मारता है। एना एक दो बार उसे उल्टा भी मारती है, जिसकी वजह से और भी मार खाती है। उस तहखाने में चोटों से भरी एना रोती रहती है और कुछ ना कुछ बड़बड़ाती रहती है। कुछ समय में एना को लूसी की आवाजें सुनाई देने लगती हैं जो उससे बातें करती हैं। ये सब न जाने कितने समय तक चलता है, पर जितना भी समय हो इतना तो हो ही गया था कि उस औरत के आने पर अब एना ने वो पेस्ट उगलना बंद कर दिया था और आदमी से पिटते हुए उल्टे वार करने भी बंद कर दिए थे। एक दिन वो औरत आती है और एना से कहती है कि चिंता मत करो, ये सफरिंग बस खत्म होने वाली है, सिर्फ एक आखिरी स्टेज बची हुई है। तभी वो आदमी एना को उसी तहखाने में बने एक ऑपरेशन थिएटर में ले जाता है, जहाँ वो एक लोहे के पहिए जैसी चीज पर उसे अच्छे से बांध देता है, जिसके बाद एक सर्जिकल कैंची से वो उसके चेहरे को छोड़ के पूरे शरीर की चमड़ी उधेड़ देता है, वो भी बिना सुन किए, और उसके हाथों को एक डंडे से बांध के उसे घुटनों के बल बैठा देता है। थोड़ी देर बाद जब औरत उसे खाना खिलाने आती है तो वो भागी भागी ऊपर वापस आती है और उस बुढ़िया औरत को फोन करके बताती है कि एना को जीवन मुक्ति मिल चुकी है। उसकी आंखों में वही तेज है जो उन तस्वीरों वाले लोगों की आंखों में था। थोड़ी देर बाद वो बुढ़िया वहां आती है और एना से पूछती है कि क्या उसने वो दूसरी दुनिया देखी, जिस पे एना हद से ज्यादा धीमी आवाज में कुछ कहती है और बुढ़िया कान लगा के ध्यान से उसका एक एक शब्द सुनती है। कुछ ही देर में दर्जन भर बुढ़े बुढ़िया महंगी महंगी गाड़ियों में उस मकान में आ जाते हैं, ये सुनने कि एना ने बुढ़िया को क्या बताया है। वो लोग ये सब सत्रह साल से कर रहे हैं और सिर्फ चार ऐसी और लड़कियां हैं जो कि आखिरी स्टेज तक पहुंची हैं और एना इकलौती है जिसने जीवन मुक्ति प्राप्त की और एक martyr बनी। एना सवा बारह बजे एक स्टेट में गई और ढाई बजे तक उसी स्टेट में रही जहां उसने मौत के बाद क्या होता है वो देखा और बुढ़िया को बताया। तीन पाँच पे भी एना कुछ बोली थी, वैसे तो वो अभी भी ज़िंदा थी, पर अब कुछ नहीं बोल रही है। उन बुढ़ों में से एक बुढ़ा बुढ़िया को ऊपर बुलाने जाता है, जो कि बाथरूम में अपना मेकअप उतार रही होती है। बाथरूम के बाहर से वो पूछता है कि क्या मरने के बाद कुछ होता है? बुढ़िया कहती है कि हाँ। बुढ़ा पूछता है कि क्या आपको एग्जैक्टली पता चला कि क्या होता है? बुढ़िया कहती है कि एना के बाद में एक से ज़्यादा मतलब ही नहीं थे। बुढ़िया बुढ़े से पूछती है कि क्या तुम इमेजिन कर सकते हो कि मौत के बाद क्या आता है? बुढ़ा कहता है नहीं। और बुढ़िया कहती है कि तो सोचते रहो कि क्या आता है, जिसके बाद वो खुद को गोली मार लेती है। Martyrs जब ख़त्म हुई थी तो मैं बिल्कुल स्पीचलेस हो गया था। ऐसा नहीं था कि मुझे पता नहीं था कि क्या सोचूं या क्या कहूँ, बस मैं कुछ कहना नहीं चाहता था, क्योंकि martyrs को देखने के बाद मेरे मन में एक सेटिस्फैक्शन की लहर सी दौड़ गई थी। Martyrs देखने से पहले मुझे उसके बारे में सिर्फ़ दो चीज़ें पता थी। एक तो ये कि उसमें बहुत सारा गोर है और दूसरा ये कि उसमें किसी को कई सालों तक कैद करके रखा जाता है, पर जिस बारे में ये मूवी सच में है, वो तो देख के ही समझ आता है। Martyrs के दो हिस्से हैं, एक हिस्सा जिसमें हम लूसी की कहानी देखते हैं और दूसरा हिस्सा जिसमें हम कल्ट की कहानी देखते हैं। और ये भी बहुत ज़रूरी है कि आपको देखने से पहले उस दूसरे हिस्से के बारे में कतई कुछ ना पता हो। इस मूवी के जो रिव्यूज़ मैंने पढ़े, उनमें मुझे तीन तरह की बातें मिली। पहली ये कि ये घटिया पिक्चर है, दूसरी ये कि ये एक महान पिक्चर है, और तीसरी बातें ये थी कि ये फ़िल्म बहुत ही प्रिटेंशियस है। अब वो जो तीसरे वाले लोग हैं, जिन्हें इसका गोर और वायलेंस हजम नहीं हुआ और कल्ट वाले दूसरे हिस्से की इंपॉर्टेंस और उसका पॉइंट समझ ही नहीं आया। आम भाषा में कहूँ तो ये फ़िल्म बस उन्हें क्लिक नहीं की। जैसे कि everything everywhere all at once का जो भी पॉइंट हो, जो भी थीम्स वगैरह हो, मुझे वो मूवी पसंद नहीं आई, क्योंकि बस वो क्लिक नहीं करी। और पहले वाले जो हैं, वो वॉयलेंस से आगे ही नहीं बढ़ पाए तो दूसरे हिस्से को तो कैसे ही समझते। और दूसरे वाले वो लोग हैं जो खुद प्रिटेंशियस हैं या सच में उन्हें इस फ़िल्म का पॉइंट रियलाइज़ हो गया। Martyrs एक्चुअली गोर और वायलेंस के बारे में है ही नहीं। वो तो बस इसका एक हिस्सा है जो कुछ चीज़ें फील कराने के लिए मूवी में है, जो कि लोगों को आसानी से हजम नहीं होती, इसलिए उसे कुछ ज़्यादा ही भाव देते हैं। मूवी की शुरुआत डाउट और क्वेश्चन से होती है। लूसी सच कह रही है या नहीं? वो नंगी मुंहसिली औरत सच है या दिमाग की उपज? बेलफॉन्ट्स ने लूसी को बचपन में कैद करके रखा था या नहीं? और इस तरह मूवी एना के ट्रांसफॉर्मेशन को दिखाती है, जिससे हम समझ पाते हैं कि इन कैरेक्टर्स को जिनको हम इतने ज़रूरी समझ रहे थे, उनकी तो कोई वैल्यू ही नहीं है। वो तो बस एक छोटा सा अनइम्पॉर्टेंट सा हिस्सा है इस कल्ट के लिए। और एना का अब्यूज एक्चुअली में सोल चिलिंग था, जिसके बाद का मार्टरडम वगैरह मुझे बहुत इंटरेस्टिंग लगा, क्योंकि मैं खुद एक फिलोसफी का स्टूडेंट हूँ, जहाँ हम लिबरेशन वगैरह के बारे में ही पढ़ते हैं और सोच विचार करते हैं। Martyrs गोरी वॉयलेंट और अब्यूज से भरी हुई तो है ही, पर उससे भी ज़्यादा ज़रूरी और ब्रिलियंट चीज़ है इसका स्क्रीन प्ले जो कि फ्यूचर में रिवील होने वाले इन्फो पे अटका ना रह के प्रेजेंट में जो चल रहा है व्यूअर का पूरा ध्यान उस पर रखता है। ये स्क्रीन प्ले एक्सट्रीमिज्म में अव्वल आता है। फ्रेंच एक्सट्रीमिज्म में वो फ़िल्में आती हैं जिनमें वायलेंस गोर अब्यूज जैसी चीज़ें एक्सट्रीम में होती हैं। और Martyrs ना ही एक बेहतरीन न्यू फ्रेंच एक्सट्रीमिस्ट फ़िल्म है, बल्कि ऑडियंस को कदम कदम पर सही मात्रा में मिस्ट्री का इस्तेमाल करते हुए हुक्ड भी रखती है और कई जगहों पर बहुत शौक भी करती है। एक और यूनिक और क्रीपी सी फ्रेंच फ़िल्म है, वो भी 1960 की, जिसका म्यूज़िक, प्रैक्टिकल इफेक्ट्स, सेटिंग और थीम आज भी देखने वालों को डरा सकती है, जिसका नाम है आईज विदाउट अ फेस, जिसे आप यहाँ देख सकते हैं।